जेहिन मैं निशान सौरब आप सभी को लेट्स क्वालिफाय नौ में स्वागत करता हूँ बेटा इस सेसर में मैं डिसकर्स करने जा रहा हूँ करन्ट अफ्यास 5 जनवरी 2023 का करन्ट अफ्यास बिल्कुल ताजे ताजे ख़बरों के साथ मैं लेकर आया हूँ और इसके साथ मै मैं कुछ अस्टेटिक पार्स को भी कवर करूंगा आज का इंपोर्टेंट टॉपिक रहेगा बेटा अस्टेटिक पार्स में इंपोर्टेंट फेस्टिवल्स ठीक है जो महतोपूर्ण ते वहारे हैं अलग-अलग राजियों के उसके बारे मैं यहाँ पर डिसकर्स यहाँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पाले आपके पास पहुंचे है इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं का कि सबसे पहले यहाँ पर दिल्कुल नोट करते चलिएगा अपने सुन्दर और प्यारे प्यारे अच्छों में भारत के परमुक्तिवार लिखेगा बेटा आप हेडिंग दे दिजेगा आप लोग भारत के भारत के पर्मुक्टिवार जो भी इंपोर्टेंट फेस्टिवल रहेंगे उन्स सभी को मैं हापे डिसकर्स करूंगा चाहे हो SSE CGL का exam हो चाहे GD का हो सभी examination में ये पूछे जाते हैं बेटा questions और यहां से आपको पढ़ते कि examination में questions मिल ही जाएगा 100% है चलिए सबसे पहले आप स्टार्ट करते हैं बेटा first number में लिखिएगा first number लिखिएगा बेटा सबसे पहले लिखिएगा मरू महुत्सव मरू महुत्सव बेटा बताईएगा आप लोग मरू महुत्सव कहां का मुख्य तिवहार है बताईएगा बेटा तो लिख लिजिए आप पोकरन में पोकरन का है ये बेटा और ये पोकरन कहां है जैसल मेर का चलिए, सेकेंड नमबर लिखिएगा आप लो, सेकेंड नमबर, सेकेंड नमबर लिखिएगा बेटा, मेदराम जातरा, मेदराम जातरा, बताईएगा यह कहां का पर्मुक्तिवार है बेटा, यह लिखिएगा तिलंगाना का, तिलंगाना का है बेटा और ध्यान रखिएगा इसके बारे में कि जो कुम्ब का मेला होता है बेटा कुम्ब का मेला तो कुम्ब मेला के बाद कुम्ब मेला के बाद दूसरा सबसे बड़ा मेला होता है बेटा दूसरा सबसे बड़ा मेला है ये मेला ध्यान रखिएगा जो कुम्ब का मेला मनाया जाता है बेटा तो इसके बाद मेदराम जात रहें सबसे बड़ा मेला है ठीक है इसके बाद लिखिएगा खुजराहो फेस्टीवल बताएगा बेटा खुजराहो फेस्टीवल कहा का पर्मुक्तिवार है बताएगा खुजराहो फेस्टीवल कहा का पर्मुक्तिवार है थर्ड नमबर लिखिएगा खुजराहो फेस्टीवल ते वहार है बिटा लिख लिजेगा मध्य पर्देश पार्मूख यह मध्य पर्देश का पर्मुक्त वहार है बिटा ठीक है चलिए फॉर्फ नमबर लिखियेगा आप लोग फॉर्फ नमबर में बताईएगा ध्यान रखिएगा पुषकर फेस्टिवल है बेटा जम्मू कस्मीर का जम्मू एंड कस्मीर का है बेटा जम्मू कस्मीर का है ये ठीक है जम्मू कस्मीर कोई बात नहीं डैस भी दे सकते हैं या एंड लगा देजों कोई दिकत नहीं बेटा जम्मू कस्मीर का प महत्व को बताने के लिए आयोजीत किया जाता है बेटा ये जो फेस्टिवल है न ये जो तेवहार है ये तेवहार ये तेवहार नदियों के महत्व को बताने के लिए बताने के लिए आयोजीत किया जाता है आयोजीत किया जाता है ठीक है इन चीजों को ध्यान दीजिएगा important है question पुछी देगा फिर क्या करेंगे आप लोग चलिए आगे बढ़ते हैं आप लोग लिखिएगा fifth number fifth number लिखिएगा बेटा fifth number पुछकर का मेला ध्यान रखिएगा पुछकर का मेला और पुछकर फेस्टिवल दोनों अलग अलग होते हैं ठीक है जो पुशकर फेश्टिवाल है ये जमुका स्मिरका है और पुशकर का मेला ये पुशकर की राजस्थान में मनाए जाता है ये तो लिख लिजेगा पुशकर का मेला पुशकर मेला लिख लिजिए या पुशकर का मेला लिख लिजिए बैटा कोई दिक्कत नहीं है ठीक है ये कहां मनाया जाता है तो ये पुशकर राजस्थान में मनाया जाता है बैटा कहां मनाया जाता है लिख लिजे उट फेस्टिवल बेटा ये कहां का है तो लिख लिजेगा भीकानेर आपको पता ही है हना रिगिस्तान का जहाज बोला जाता है उट को तो ये भीकानेर का है ठीक है आगे लिखिएगा सेवेन नमबर लिखेगा बेटा सेवेन नमबर लिख लिजे असपूतिक गस्टर फेस्टिवल ये कहां का है ये तो इसके बारे में लिख लिजे यह लद्दाख में मनाया जाता है लद्दाख मेंः से घान रखेंगा इस festival को बोला जाता बेटा मुखावटा फेस्टिवल भी इसे बोला जाता है त्यान से मज़ियगा इसे क्या ола यहाँ नमबर एक पॉइंट बिलकुल यहाँ पर इंपोर्टेन्ट है मेरे बच्चू चलिए एक नमबर लिखेगा बेटा लोसर फेस्टिवल लिखेगा बेटा लोसर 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 फेसीवल लिख系 घाए यह यह तो यह बारें भी लिख लिएगा ये लदाक में मनायाजाता है कहां पर रुखे करना नूंबर नाइन इख देगा लोसांग ये लोसांग फेस्टिवाल कप दोनों में ध्यान संज एक एक लोसांग है तो ये फेस्टिवाल मेरे बच्चो ये ही सिख्की में मनाया जाता है कहा मनाया जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा टेन नमबर को लिखिएगा मेरी बच्चों 10 नमबर 10 नमबर लिखिएगा Memis festival बताई बेटा Memis festival कहां मनाई जाता है यह लिख लिजेगा इसके बाए में लदाख में मना जाता बेटा और एक चीज और आपको पता है कि भारत का सबसे बड़ा राश्ट्य उद्यान है है में राश्ट्य उद्यान यह कहा है बेटा मेरे बच्चों तो लदाख में ठीक है तो point note करके लिख लिजेगा भारत का भारत का सबसे बड़ा भारत का सबसे बड़ा राष्टिय उद्यान उद्यान कौन सा है बेटा ये हेमिस हेमिस राष्टिय उद्यान है बेटा हेमिस राष्टिय उद्यान है और ये कहां है बेटा तो ये भी कहां पे है तो लद्दाख में मेरो बच्चों तो ध्यान रखिएगा ये सभी points यहां से questions बिल्कुल बनते ही है ठीक है चलिए आगे लिखिएगा बेटा 11 number 11 number में लिखिएगा हौर्न बील फेस्टिवल हौर्न बील फेस्टिवल बेटा है हौर्न बील फेस्टिवल कहां मनाया जाता है तो ध्यान रखिएगा हौर्न बील फेस्टिवल नागा लेंड का परमुक ते वहार है बेटा कहां का ते वहार है तो नागा लेंड का परमुक ते वहार है ये इसके बात लिखिएगा 11 11 नमबर हो गया बेटा 12 नमबर लिखिएगा 12 नमबर लिखिएगा बेटा मकर विलकु मकर विलकु मकर विलकु ति हार ठीक है बेटा ये मनाई जाता है मेरे बच्चो केरल में कहा मना जाता है बेटा केरल में मनाई जाता है ठीक है दुखेए एक ध्यान रखिएगा केरल में एक और बताईएगा ध्यान से पॉइंटिक में नोट कर लीजेगा बेटा केरल में एक मंदिर है केरल में एक मंदिर है जिसका नाम है बेटा सब्री माला क्या नाम है बेटा सब्री माला नाम है जिसका ठीक है इसी के अंदर मनाया जाता है इसी मंदिर के अंदर मनाया जाता है ये फेस्टिवल ठीक है जो मकर विलकू फेस्टिवल है बेटा इसी मंदिर के अंदर मनाया जाता है इसी मंदिर के अंदर मनाया जाता है ठीक है ये जिहान रखिएगा इंपोर्टेंट है अगर कोशन पुछ दिया कि बताइए मकर विलकूव तिवार के कौन से मंदिर में मनाया जाता है तो सब्री माला मंदिर है बेटा के रल में चलिए आगे लिखिएगा थर्टीन नमबर त्यरा नमबर बेटा आप लोग हेडिंग दे दीजेगा थर्टीन नमबर नमबर दे दीजेगा आप लोग लिखिएगा सिग्मो फेस्टिवाल सिग्मो फेस्टिवाल यह कहां का परमुक्ति वहारे बिटा यह है गोवा का यह कहां का है तो गोवा का है चलिए आगे लिखिएगा next 14 नमबर लिख लिजेगा 14 नमबर वांचुवा फेस्टिवल वांचुवा फेस्टिवल ठीक है यह कहां का है तो यह असम का है देखिए असम का बिहुति वहार भी होता है ठीक है तो बिहुति तीन परकार के होते है चलिए आगे लिखिएगा next लिखिएगा 15 नमबर लिख लिजेगा तिरसूर पूरम तिरसूर पूरम तिरसूर पूरम तिवहार तिरसूर पूरम तिवहार ठीक है तो देखिए ध्यान से समझेगा जो तिरसूर पूरम तिवहार है बेटा यह मनाया जाता है केरल में कहा मनाया जाता है बेटा केरल में मनाया जाता है और ध्यान से समझेगा इ important point इस त्योहार में जो ये आप त्योहार देख रहे है बेटा ये जो त्योहार मनाया जाता है इस त्योहार के अंदर भगवान शीव और माता दुर्गा जो भगवान शीव है इस त्योहार के अंदर जो भगवान शीव है बेटा और जो माता दुर्गा है माता दुर्गा ठीक है बेटा इनके इन्ही दोनों से क्या है बेटा ये संबन्धीत है ये त्योहार ठीक है ये चीज ध्यान रखिएगा अगर पुछ दिया कि बता ये केरल में मनाया जाता है तो ये किन्स से संबंदीत है और option में दे देगा ठीक है चलिए आगे आते हैं तो ये बेटा तियों पूरम तियोहार है ये केरल में मनाया जाता है और हमकि भग्वानशिव और मातादुर्गा से संबंदीत है चलिए मेरी बच्यों आगे लिखिएगा लिख लिजिएगा नमबर दे दीजिए 60 नमबर काला घोरा फेस्टिवल काला घोरा फेस्टिवल तो काला घोरा फेस्टिवल के बारे में बताईएगा यह कहां मनाय जाता है तो लिख लिजिएगा इसे मनाय जाता है मुंबई में कहां मनाय जाता है बेटा मुंबई में नेक लिखिएगा हेडिक नमबर दीजेगा 17 17 नमबर लिखिएगा बिटा काला नमक चावल फेस्टिवल काला नमक काला नमक चावल फेस्टिवल ठीक है बेटा यह कहां पर मनाया जाता है तो लिख लिजेगा सिधार्थ नगर सिधार्थ नगर यह कहां पर है बेटा यह है उत्तर परदेश ठीक है चलिए इसके बाद लिखिएगा नेक्स्ट नमबर 18 18 तो 18 नमबर में लिख लिजेगा बेटा आप लोग देखें बथुक बथुक कम्मा फेस्टिवल ठीक है बेटा क्या है बथुक कम्मा बथुक कम्मा फेस्टिवल बथुक कम्मा जो फेस्टिवल है बेटा ये कहां का है तो इसके बारे में लिख लिजेगा ये तेलंगाना का है कहां का है बेटा तेलंगाना का ये परमुक्तिवहार है चली इससे ध्यान रखेगा जो ये बथुक कम्मा फेस्टिवल है इससे क्य का जाता है ये लिख लिजिएगा इसके बारे में फोलों का तेवहार इसे क्या कहा जाता है भीटा फोलों का तेवहार कहा जाता है चलिए अगे लिखिएगा 90 number 90 number लिखिएगा थाई सूप थाई पुसम ठीक है थाई पुसम थाई पुसम फेस्टिवल यह कहां मनाया जाता है बेटा तो यह मनाया जाता है तमिल नाडू में यह मनाया जाता है तमिल नाडू में चलिए आगे लिखिएगा 20 number 20 number लिखिएगा फुल डोल फुल डोल यह कहां मनाया जाता बेटा शाहपूर में मनाया जाता है ठीक है और यह शाहपूर कहां पे है तो राजस्थान में ठीक है कहां पे है तो राजस्थान में चलिए question number 21 लिखेगा मेरे बच्चों 21 मांडू फेष्टिवर तो यह जो मांडू फेष्टिवर गरिप बच्चों चलिए आगे दिजिएगाा22 नमबर 22 नमबर में लिखिएगा निमाडी मिर्च फेस्टिवल निमाडी मिर्च फेस्टिवल तो जो निमाडी मिर्च फेस्टिवल है बेटा ये कहां कहा है ये तो इसके बारे में लिख लिएगा ये भी है मेरे बच्चों मध्य पर्देश का कहां कहा है बेटा तो मध्य पर 23 नंबर ठीक है लिखेगा 23 नंबर धानो यात्रा धानो जात्रा लिख लिजेगा जो धानो ये कहां का पर्मुक्त वहार है बिटा धानो जात्रा इसके बारे में लिख लिजेगा ओडिसा का ओडिसा का पर्मुक्त वहार है और अगर इसके बारे में पूछ दिया कि बताईए ये किंस से समद्धित है तो लिख लिजेगा भगवान भगवान श्री क्रीष्न श्रीक्रिष्न और किसे संबंधित है बेटा जो मामा कंस थे है ना कंक नहीं कंस कंस ठीक है मामा कंस से संबंधित था बेटा से संबंधित है धानु जातरा ठीक है आगे लिखिएगा 24th नंबर में 24th लिखिएगा बेटा नुवाखाई नुवाखाई मेरे बच्चों बताएए नुवाखाई कहां का पर्मक्तिवहार है नुवाखाई है बेटा ओडिशा का ठीक है ओडिशा का इसके बाल लिखिएगा आगे 25th नंबर में लिखिएगा मेरे बच्चों 25 नमर में लिखिएगा लिखिए राज पर्व कहा का पर्मुक्ति वहार है राज पर्व तो बेटा जो राज पर्व ते वहार है ये भी ओडिशा कहीं पर्मुक्ति वहार है बेटा ओडिशा ठीक है ओडिशा आगे लिखिएगा 26 नमर जगनाथ रथ यात्रा जो जगनाथ है रथ यात्रा होता है बेटा यह बताए कहां कहा है तो यह भी ओडिशा कहीं है ठीक है ओडिशा आगे लिखिए आगे लिखिएगा 27 नमबर आगे लिखिएगा 27 नमबर लिखिएगा बेटा एक बार लिख लिखिएगा चेरी बलाज्म फेस्टिवल चेरी बलाज्म फेस्टिवल जो यह चेरी बलाज्म फेस्टिवल होता है बेटा यह शिलॉंग में मनाया जाता है कहां पर बेटा तो शिलॉंग में मनाया जाता है अगर इसके बारे में पूछ दे तो इसके बारे में लिख लिजेगा एक पॉइंट थोड़ा सा ध्यान रखने के लिए जो जो चेरी बलाजम नामक विशेश फूल होता है चेरी बलाजम नामक एक परमुक फूल होता है बेटा एक विशेश फूल होता है ये ठीक है एक खास तोर पर ये विशेश फूल है ये ठीक है इस फूल मेगाले के सिलॉंग में ही खिलता है ये फूल जो है बेटा लिख लिजे यह फूल मेधहले के सिलोंग मेघाले मेघाले के सिलोंग में खिलते हैं मेघाले के शिलोंग में खिलते है उसी समय यह festival क्या होता है बटा उसी समय ये तिवहार मनाया जाता है तो इन चीजों को ध्यान रखिएगा किलियर है उन्ही समय ये तिवहार को मनाया जाता है 28 नमबर लिखिएगा 28 नमबर लिखिएगा बेटा हेराय फेस्टिवल हेराय फेस्टिवल जो हेराय फेस्टिवल है ये मनाया जाता है जमू कश्मीर में कहां मनाया जाता है तो जमू कश्मीर में और ध्यान रखिएगा जो महाशिवरात्री होता है बेटा महाशिवरात्री होता है ना महाशिवरात्री का पर्व तो महाशिवरात्री के समय कस्मिरी पंडितों के लिए मनाया जाता है बेटा कश्मिरी पंडितों के लिए मनाया जाता है ये ठीक है इन चीजों को ध्यान से समझेगा चलिए आगे लिखेगा ट्वंटी नाइन नंबर लिखेगा बेटा ट्वंटी नाइन नंबर लिखेगा हरेली जो हरेली फेस्टिवल है ये कहां मनाया जाता है और एक और लिख लिजेगा बेटा 30 number एक तो फरेली फेस्टिवल है और एक लिख लिजएगा फरेला फेस्टिवल ये दोनों के बारें बताइएगा कहां पर मनाया जाता है तो मेरे बच्चों ध्यान दिजएगा जो हरेली फेस्टिवल है ये मनाया जाता है बेटा 36 गढ़ में ठीक है और जो हरेला फेस्टी वाले बेटा ये मनाए जाता है उत्राखंड में उत्राखंड ठीक है देखिए यहाँ पर E की मातरा है तो यहाँ भी E की मातरा है यहाँ पर आका मातरा है तो ध्यान दिजेगा भूलाने का नहीं ठीक है चलिए तो ये था कुछ परमुक्तिवार था मेरे बच्चों तो अब हम आते हैं शुभ काम पे आते हैं ठीक है बेटा ये तो खाली शलाइड रह गया और अब हम हमारा सेशन अस्टार्ट हो रहा है बेटा कुछ-कुछ important headline है current affairs के साथ साथ अस्टार्ट हो रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल अपने नजर्यों को जमा लिजिए अब हम आपके साथ अस्टार्ट करने वाले हैं चलिए तो ready हो जाईए बेटा आज के current affairs के लिए 5th January 2023 के लिए केंदर सरकार एक मिनट ठीक है ठीक है देखिए केंदर सरकार deep tech startup को बढ़ावा देने के लिए launch करेगी क्या launch करेगी बेटा digital india innovation fund center government will launch digital india innovation fund to promote deep touch startup तो actually deep touch startup होता क्या है ध्यान से समझेगा जो deep technology है ध्यान से समझेगा जो deep जो deep technology है बेटा इसी को क्या करने के लिए बढ़ावा देने के लिए जो गौर्मेंट है central government यह अस्टार्ट कर रही है बेटा digital इंडिया इन्वेशन इंडिया इन्वेशन अस्टार्ट कर रही है और ध्यान से समझेगा जो इसका उप्योग होगा ना मेरे बच्चों इसका उप्योग कहां पे किया जाएगा बेटा तो लिख लिजेगा इसका उप्योग होगा एक तो हरीत उर्जा के लिए हो जाएगा बेटा एक तो होगा हरीत उर्जा के लिए हरीत उर्जा में संबोल सकते हैं एक तरीके से जो स्वच उर्जा संसाधन होगा बेटा उसके के लिए दूसरी चीज इसका उपयोग और कहां किया जाएगा बेटा क्रिशी में किया जाएगा बेटा कहां पर किया जाएगा क्रिशी को बढ़ाने के लिए किया जाएगा बढ़ावा देने के लिए ठीक है इसके बाद और कहां के लिए किया जाएगा जो भी इंजिनियर्स या वॉग्यानिक है इनके जो खोज करते हैं यह जो क्या करते हैं इनको बढ़ावा देने के लिए क्या शकता है, इसको उप्योग किया जा सकता है। एक चीज और यहां परोला कर लिए मेरे बच्चों जो होता है इंगे बड़ावादेने jealous ध़्य उपियोग किया जा सकता है सब्सक्रांच कि इसमें बड़ावा देने लिए धान, ओर जो startup होता है इसका एक मिनट, ठीक है, जो startup होता है मेरे बचों, जो startup है, अगर पुछ दिये startup, startup के बारे मैं कुछ थोड़ा सा बता दूं, तो startup जो है, इसका अगर बड़ा रूप बोले, इसका बड़ा या फिर विरहद रूप को बोले बेटा तो इसको क्या बोला जाता है इसको कहा जाता है बेटा लिख लिजिएगा Unicom क्या कहा जाता बेटा Unicom कहा जाता है और एक चीज और important है मेरे बच्चों यहाँ पर note कर लिजिएगा जो startup days है यह कब मनाया जाता है startup days है यह कब मनाया जाता है तो इसके बारे में लिख लिजिएगा जो national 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 a startup day है बेटा यह मनाया जाता है 16th January को कब मनाया जाता है बेटा 16 January को national startup day मनाया जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट नमबर नेक्स्ट हेडलाइन क्या है भाई साब देखिए यहां पर क्या बोला गया है ध्यान से समझिएगा बिल्कुल ताजे ताजे खबरों के साथ 36 गर्ड पुलिश के निजात अभ्यान को मिला अमेरिकी IACP 2022 पुरसकार ठीक है एक्चली यह होता क्या है तो एक चीज़ ध्यान से समझिएगा जो निजात कारिकरम है बेटा बिल्कुल लिखते चलिएगा सबसे पहले हेडिंग क्या था 36 गर्ड पुलिस के निजात अभ्यान को मिला अमेरिकी IACP 2022 पुरसका 36 गर्ड पुलिस निजात कैंपेन गेर्ड से अमेरिकन IACP 2022 तो ध्यान से समझिएगा जो निजात कारिकरम है न मेरे बच्चों जो निजात कारिकरम है भाई साफ इसके बारे ध्यान से समझिएगा 36 गर्ड में स्टार्ट किया गया था कहां सुरू किया गया इसको शुरू किया गया था लिखते चलिएगा 36 गढ़ में स्टार्ट किया गया था और ध्यान से समझे इसका उद्देश से क्या था अगर आपसे पुछ दे कि बताईए जो निजात कारिकरम स्टार्ट किया गया है तो इसका परमुख उद्देश से क्या था इसका उद्दे पुलिस के द्वारा कहां पर मертвů एक स्टार्ट किया गया था था जो आ ए का चito कर रसी पर खखवर क्या है विख्याँ बेता में में चोर्ड कीषमय के रहे यह लुस्य ज़क्त करों में शुरू किया गया था शुरू किया गया ठीक है और एक चीज और अगर मैं पुछ दूँ कि बता ये एक start हुआ था बेटा आपसे एक start हुआ था मितान आपको याद होगा मितान और एक start हुआ में ही शुरू किया गया था इन चीजों को ध्यान दिजेगा बिल्कुल ताजे ताजे खबड़ों के साथ हैं हम चलिए आगे बढ़ते हैं थार्ड नमबर तिलंगाना के तिलंगाना के भद्राचलम मंदीर तथा रुदेश्वर जिसे रंपा मंदीर भी कहा जाता है बेटा को परसाद योजना में सामिल किया गया ठीक है भदराचलम टेम्पल एंड रुद्रेश्वर जिसे रंपाव टेम्पल बोलते हैं ठीक है बेटा तिलंगाना में परशाद योजना उसके में इसे सामिल किया गया है ठीक है एक्चुली अगर आप समझे तो यहाँ पर परशाद योजना होता क्या है यह समझे तो ध्यान से समझेगा बेटा जो परशाद योजना होता है जो परशाद योजना है इसके तहट क्या किया गया था इसको सबसे पहले ध्यान से समझेगा यह 2014 से 2015 में सुरू किया गया था बेटा कब सुरू किया गया था इसे 2014-15 शुरू किया गया था और जो इसका परमुख उदेश्य था कि किस उदेश्य से स्टार्ट किया गया है तो लिख लिज़े बेटा तीर्थ अस्थान जो भी होते हैं बेटा तीर्थ अस्थान होते हैं इनके कायक कल्प मिन्स सुधार लाग सुधार करने के लिए क्या बेटा सुधार करने के लिए ठीक है सुधार करना इसी लिए इसको क्या किया गया था अस्टार्ट किया गया था ठीक है और एक चीज और समझेगा इसमें जो ये परसाद योजना है ध्यान से समझेगा जो परसाद योजना है परसाद योजना इसमें कौन-कौन से मंदिर शामिल है बेटा कौन-कौन से मंदिर शामिल है ठीक है तो नोट किजिए कि आप लोग देखिए एक तो लिख लिजेगा बेटा भद्राचलम भद्राचलम मंदिर और दुसरा है बेटा रुद्रेश्वर ठीक है ये दोनों मंदिर को हम समझते है अगर हम इसकी बात करें बेटा तो ये भी कहाँ पे है तो तिलंगाना में है कहाँ पे बेटा तिलंगाना में है और इस मंदिर का जो जीक्र है बेटा इस मंदिर का जो चर्चा किया गया था रामायन में भी इसकी चर्चा हुई है कहाँ पे बेटा रामायन में रमायन में भी इस मंदर की चर्चा की गई है और जो रूद्रेश्वर मंदिर है बटा ये भी है कहाँ मेरे बच्चों तिलंगाना में और ये किससे समंदित है तो भगवान शिव ठीक है भगवान शीव और एक चीज और थोड़ा सा ध्यान रखिएगा जो रुद्रेश्वार टेंपल है बेटा जो रुद्रेश्वार मंदिर है इसे क्या किया गया है इनेशकों के द्वारा इनेशकों के द्वारा इसे किस में सामिल कर लिया गया बेटा विश्व धरोहर में सामिल कर लिया गया है ध्यान से समझेगा जो रुद्रेश्वार मंदिर है मेरे बच्चों इसे विश्व धरोहर में सामिल कर लिया गया है विश्व धरोहर में इसे सामिल कर लिया गया है चलिए आगे बढ़ते है नेक्ष्ट नमबर फूर्थ नमबर कहां चला जाता है ठीक फूर्थ नमबर लिखिएगा ब्राजिल के दिगज फुटवाल खिलारी पेले का निधन ठीक है जो फुटवाल खिलारी थे बेटा ये ब्राजिल के थे इनका क्या हो गया है निधन हो गया है आली में तो इनके बारे में एक चीज़ मैं आपको थोड़ा बता दूँ दिखिए सबसे पहले ये कितने बार फीफा वर्ल्ड कप जीते हैं ये बताईए ये कितने बार फीफा वर्ल्ड कप जीते हैं फीफा वर्ल्ड कप कितने बार जीते हैं ये तो बेटा ये तीन बार जीते हैं कितने बार जीते हैं ये तीन बार जीते हैं ठीक है फीफा वर्ल्ड कप ये तीन बार जीते हैं ये तीन बार जीते हैं ठीक है और एक चीज और इनके बारे में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा बिटा कि जो यह प्लेयर्स थे ना यह प्लेयर कभी भी किसी दूसरे कलब से कभी नहीं खेले हैं यह प्लेयर कभी भी किसी दुसरे कलब से नहीं खेले चलिए पाने कभी होता था वन मिनट थो रहा वन मिनट वन मिनट वन मिनट वन मिनट वन मिनट हो मिन मिनट वन मिन मिनट विन खीक वन मिन अ झाल झाल ठीक है देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा सबसे पाले यहाँ पर जो यह प्लेयर हैं इनके बारे मैं बात कर लूँ तो तीर वार फिफा वर्ल्ड कप जीते थे बैटा थ्री टाइम्स यह फिफा वर्ल्ड कप जीते थे बैटा और यह कब कब जीते थे तो मेरे बचों लिख लिए जाएगा 1958 में जीते थे 1962 में जीते थे बैटा 1962 और यह तिनों जीते थे और इन्हें जो यह प्लेयर है बैटा जो यह प्लेयर है इनको 2000 में 2000 में इन्हें क्या किया गया था फिफा के द्वारा फिफा के द्वारा इनको क्या किया गया था बैटा सम्मानित किया गया था किसे से खिताब दिया गया था फिफा के द्वारा एक खिताब दिया गया था ठीक है और उस खिताब का नाम क्या था बैटा प्लेयर ओफ दा सेंचूरी ठीक है इसके बाद यहाँ पे ध्यान दिजिए कि पेलो कभी भी जो पेले ठीक है जो यह पेले है यह कभी भी दुसरे टीम से दुसरे कलब से नहीं खेले हैं यह सिर्फ किसे से खेले बेटा ब्राजिल से ठीक है तो इसी लिए ब्राजिल गौर्मेंट ने जो ब्राजिल के गौर्मेंट हैं इनको क्या किया इनको क्या किया गे बेटा राष्टिय ध्र प्रोहर में ठीक है क्यों सामिल किया बेटा क्योंकि ये जो पेले हैं जो फुटवाल प्लेयर हैं प्लेयर थे ये कभी भी दुसरे कलब से कभी नहीं खेले हैं ठीक है इसलिए चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट भारत की पहली महिला सिच्छी का सावित्री भाई फूले की जयनती मनाई गई ठीक है बेटा जयनती मनाई गई अब थोड़ा सा हम समझते हैं एक चीज़ यहां पर इंपोर्टेंट है गौर करते चलिएगा आप लोग देखिए सबसे पहले अगर मैं इनके बारे में बात करूँ तो बताईए यह कहां की है इनका जन्म कहां हुआ था यह बताईए हमें सबसे पहले देखिए बेटा इनके बारे में अगर मैं बता दूँ ति इनका जन्म हुआ था बेटा कहां पे हुआ था तो महराश्टी में जो सावित्री भाई फूली है इनका जन्म हुआ था बेटा महराष्ट में थिक है इनका जन्म कहा हुआ था महराष्ट में हुआ था दूसरी चीज अगर मैं इनको बोलूं इनके बारे में कुछ बताओं तो ध्यान रखियेगा ये इसमें इन्हों ने क्या किये थे पूने में बाली का अस्थापना किये थे बाली का विद्याले की अस्थापना किये थे ठीक है अस्थापित की थे और ये सत्य सोधक समाज महराष्ट से बिलोंग करती है बेटा ये जो सावित्री सावित्री बाई फुले हैं ये बेटा सत्य सत्य स्रोधग समाज से थे महाराष्ट ठीक है बेटा महाराष्ट और इनके पती का नाम था बेटा लिख लिजेगा इनके जो हस्वेंड थे पती थे इनके पती का नाम था जियोतिवा फुले क्या नाम था बेटा जियोतिवा फुले नाम था जियोतिवा फुले नाम था ठीक है इनके दोरा एक पुस्तक लिखी गई थी उस पुस्तक का नाम था नाम क्या था बेटा उस पुस्तक का नाम था गुलाम गिरी क्या नाम था गुलाम गिरी नाम था ठीक है यह important कुछ point था इनसे संबंदी चलिए अब हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं शिक्स नमबर चीफ मिनिस्टर पिंडरई विजन इनागरेटेड इंडियन लाइबरेडी कॉंग्रेस इन कर्नूर ठीक है यह तो यहाँ पे बदे दिया कि एक पुस्तकाले है कॉंग्रेस पुस्तकाले है भरतिये पुस्तकाले कॉंग्रेस है इसका उधगाटन किया है केरल के जो मुखमंत्री है पिंडरई विजन तो आपसे question यह नहीं है आपसे question यह पुछ दिया कि बताएए वहाँ के गुवर् तो मेरे बच्चों ध्यान रखिए का गौर्णर मीन्स होते हैं राज्यपाल ठीक है क्या होता है बटा राज्यपाल तो इसे खुसकबरी के साथ आप हमें बता दें कि कौन है वहां के राज्यपाल ठीक है तो आए बटा देखिए सबसे पहले अगर मैं वहां के राज्यपाल क कि बात करूँ एक मिनुट वहां कि राज्यपाल की बात करूँ तो आरिफ मुहम्मद खान option no.1 is the correct answer ये कहा के है बीटा गुवर्णर ये है ये गुवर्णर है बीटा ये गुवर्णर है कहा के केरल के केरल ठीक है इसके बाद अगर मैं बात करूँ option no.2 CB Ananda Boss यह कहा के गवर्नर है बेटा यह बताईए यह कहा के है यह तो इनके बारे हम लिख लिजिएगा यह है मेरे बच्चों West Bengal की कहा के है बेटा West Bengal की है गवर्नर option no.3 जग्दीस मुखी यह कहा के है मेरे बच्चों तो असाम के है तो असाम के गौरना रहे बेटा, ठीक है, इसके बाद, option number four, मंगु भाइ सी पटेल, मंगु भाइ सी पटेल, ये कहा के हैं मेरे बच्चों, ये हैं मध्य पर्देश के, मध्य पर्देश के गौरना रहे बेटा, और जो कलराज मिस्रा है, ये आपका, राजस्थान के, कलराज वालम पधारों मेरों देश है ना तो option number one is the correct answer यह सभी गुवर्नर है बेटा एक कौन है गुवर्नर है राज्य पाल है ठीक है मेरे बच्चों चलिए आगे बढ़ते हैं question number six देखे UPI reaches record high of payments worth in December 2022 जो UPI है December में जो भुगतान के एक record उच अस्थर पर पहुंच गया इसका record तो बेटा इसमें कितने का transaction कितना का इन्होंने record बनाया था बेटा तो ध्यान रखेगा payment हुआ था इनका payment में जो इन्होंने record बनाया था यह 12.82 लाक करूर option number one is the correct answer ठीक है चलिए 8 number देखते हैं मेरे बच्चों Dr. Elida Guerra को दिया गया पर्थम के आर गौरी अम्मा नेशनल ओवर्ड फर्स्ट के आर गौरी अम्मा नेशनल ओवर्ड गिवें टू Dr. Elida Guerra तो इनके बारे में मैं थोड़ा सा अगर बात कर लूँ बेटा तो इनके बारे में देखिए सबसे पहले देखिए इनके बारे में आप जानते हैं कि जो डॉक्टर Dr. Elida Guerra है बेटा Elida Guerra है इनके बारे मैं थोड़ा बता दूँ तो ये बेटा समाजिक कार करता है कौन है बेटा समाजिक कार करता है ठीक है बेटा समाजिक कार करता है और 2022 में 2022 में ठीक है जो 2022 में बेटा जो पिन्रही विज्यन है वहां के मुख मंत्री पिन्रही विज्यन जो हां के मुख मंत्री है बेटा इनके द्वारा क्या दिया गया था इनहीं के द्वारा इनहीं के द्वारा ये पुरशकार ये पुरशकार किनको दिया गया था ये पुरशकार दिया गया था बेटा डॉक्टर Elida ग्वेरा को दिया गया था के लिए रहे कि लिए चलिए आगे अगे आगर मैबात करो ठीये कहा की रहने वाली है डॉक्टर ग्वेरा तो बेटा जो यह डॉक्टर ईलीड का रहने कहां की रहने वाली है क्यूबा की रहने वाली है और क्यूबा के बारे में एक और प्वाइंट लिख लिजेगा क्यूबा को क्या बोला जाता है मेरे बच्चों चीनी का कटोरा बोला जाता है क्या लिख लिजेगा चीनी का कटोरा कहा जाता है ठीक है चीनी का कटोरा कहा जात का संचालन करना घरों का संक्सालन करना ठाष करना ठीक है और एक ध्यान रखियेगा अगर मैं थोड़ी सी थोड़ा सा पुछ बिंदु को और मैं यहाण पर बताना चाहूं ते इनके बारे में लिख लिजेगा थोड़ा सा कि ये जो पुरशकार है बेटा जो ये गौरी अम्मा है के आर के आर गौरी अम्मा पुरशकार है बेटा पुरशकार है ये किसके द्वारा दिया जाता है किसके द्वारा दिया गया तो ये ध्यान रखिएगा बेटा केरल केरल राज्य के द्वारा ठीक है चलिए आगे बढ़ते है नाइन नमबर नाइन नमबर है तेलंगाना सरकार द्वारा रायथू बंदू योजना के दसवे संस्क्रन का किया गया प्रारम तेन्थ एडिशन अफ रायथू बंदू असकीम लॉंच्ट बाइ तिलंगाना गौर्मेंट ठीक है पेटा अब यहां पे जब तिलंगाना गौर्मेंट की बात ही है तो थोड़ा सा कुछ इसके बारे में आप लुग गुफदगू कर ले बाते कर ले देखे अगर मैं अगर म तिलंगाना सरकार को द्वारा दसमें संस्क्रम का किया गया था पुराराम किया गया था बेटा और यह क्या था यह रायतू बंदू योजना था बेटा रायतू बंदू योजना तो इसका दसमें संस्क्रम किया था ठीक है तो लिख लीजेगा इसके बारे में जो रैतू बंदू रैतू बंदू जो यह योजना थे यह योजना है ठीक है यह द्यान से समझ ज़ेगा 2018 में तिलंगाना राज्य द्वारा शुरू किया गया था 2018 में तिलंगाना राज्य द्वारा क्या किया गया था बेटा इसे शुरू किया गया था ठीक है शुरू किया गया था और इसका अब जो हुआ था ये कब हुआ है बेटा इसका दस्मा संस्क्रन हुआ है ये इस बार टेंथ संस्क्रन हुआ है ठीक है दस्मा संस्क्रन हुआ है मेरे बच्चों और ये इसमें देखिए ध्यान से समझेगा तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री है बिटा कौन है तिलंगाना के मुखमंतरी के बारे में अगर बात करूँ तो लिख लिजेगा चंदर सेखर राओ चंदर शेखर राओ चंदर सेखर राओ ठीक है चंदर सेखर राओ और ये ध्यान रखिएगा जो रायतु बंदु योजना है ये किसलिए किया गया था बेटा ये किसानों की किसानों की सहायता की करने के लिए किया गया था बेटा किसके लिए किसानों की सहायता किसानों की सहयता के लिए किया गया था और एक चीज और मैं यहाँ पर पूछ दू एक और किया गया था किसान लिख लिजेगा किसान योजना ठीक है बेटा तो यह जो किसान योजना किया गया था यह सुरू किया गया था बेटा सरकार के द्वारा इसे क्या किया गया था शुरू किया गया था ठीक है और इसमें जो किया गया था तो किसान जो भी क्रिसक हैं बेटा जो भी क्रिसक हैं इनके सम्मान में किया गया था मेरे बच्चों और ध्यान रखिएगा तीन किस्त में कितने किस्त में, तीन किस्त में, कितने कितने हजार, दो-दो हजार रुपया दिया गया था, मतलब टोटल छे हजार रुपया, ठीक है, तीन चीजों को थोरा सा ध्यान रखेगा, चलिए, आगे बढ़ते हैं, नेक्ष नमबर, टिन्थ नमबर में मेरे बिटे, देखिए का क् ब्राजिल्स प्रेशिडेंट, लुईज इनासियो लूला, डॉक्टर सिल्वा ने ब्राजिल के राष्टपत्ती के रूप में, अपना कारिभार, क्या किया बेटा, गरहन किया, ठीक है, तो ध्यान रखेगा, तो कितने के लिए, तो option number third, three is the correct answer, ठीक है बेटा, तो यही आज का last question था, उमीद है कि आप लोगों को सेशान अच्छा लगा होगा, तो फिर हम मिलते आप लोगों से next session में, तो मेरे प्यारे बच्चों लाड लूँ, ठीक है, जब तक तोड़ेंगे नहीं, तब तक छोड ठीक है बेटा, तो इसीक साथ आप लोगों से फिर मुलकात करते हैं, नेक session में और जाने से पहले, जो भी बच्ची हमारे यूटूब चैनल, लेट्स क्वालिफाइनों को, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज बेटा, हमारे यूटूब चैनल, लेट्स क्व अधार topic और current affairs के साथ साथ और उधर reasoning का topic आपका चलता ही रहेगा, ठीक है बेटा, तो हमें इजाज़त दीजिए, जैंद।